Good morning students. How are you? I hope all of you are good and fine. Today we will start lesson number 23. We will read today. Lesson number 23 is the ant. The ants. Ants क्या होती हैं? चींटियाँ। कीड़ियाँ बोलते हो ना आप सारे पंजाबी में, तो वो होती हैं आंट्स। ठीक है, तो रीडिंग स्टार्ट करेंगे। Let us start. Look at those ants. Those, देखो अब those use हो गया ना, यानी कि जो आंट्स हैं वो दूर हैं और ज़्यादा हैं। Look at those ants, in ants की तरफ देखो। They are going together, वो इकट्ठे जा रही हैं। What are they holding, उनके हाथों में क्या है? देखो उन्होंने क्या उठा रखा है। They have a slice of bread, उन्होंने सबने एक ब्रेड के स्लाइस को, यानी कि एक ब्रेड के पीस को उठा रखा है। कितनी सारी आंट्स हैं, उन सबने मिलके एक ब्रेड के स्लाइस को उठा रखा है। चींटियाँ छोटी छोटी होती हैं ना, और ब्रेड का स्लाइस कितना बड़ा होता है, तो उनको उठाने के लिए बहुत सारी चींटियों को एक दूसरे की हेल्प करनी पड़ती है। वो मिलके एक पीस को उठाकर लेके जा रही हैं। Okay, they are not eating it, वो उसे खा नहीं रही, क्या कर रही हैं, लेके जा रही हैं। They are taking it away, वो उसे, इस ब्रेड के स्लाइस को बहुत दूर लेके जा रही हैं। The ants are small, मैंने पहले बताया ना आपको कि जो चींटियां हैं वो बहुत ही छोटी होती हैं। Now they enter the hole, अब देखो वो लेके जा रही हैं, जो सबसे आगे चींटी है ना वो एक हॉल की तरफ जा रही है और उसके पीछे पीछे सारी चींटियां ब्रेड को स्लाइस को लेकर जा रही हैं। ओह, it is a big from inside, ये तो अंदर से बहुत बड़ा हॉल है। They are keeping the slice inside the hole, वो स्लाइस को उस होल के अंदर लेके जाएंगी। They are coming again, वो फिर वापस आ गई वहाँ पे जहाँ से उन्होंने स्टार्ट किया था सामान उठाना। They are moving in a line, वो एक लाइन बना के जा रहे हैं। हम आपको स्कूल में बोलते हैं ना कि make a line, make a line, move in a line, है ना, कि एक लाइन में चलो। वो सारी चींटियां जो हैं, आंट्स जो हैं, एक लाइन में जा रही हैं। A frog comes out from the pond, जहाँ से वो जा रही हैं उसके साथ ही एक पानी का तालाब है, पानी का कुआं है। देखो साथ में एक पॉन्ड बना हुआ है पिक्चर में, वहाँ से एक फ्रॉग ने जंप करके चींटियों की तरफ आ रहा है। वो उसने जंप किया ना वहाँ से फ्रॉग ने। It wants to eat them, अब वो क्या करना चाहता है फ्रॉग, इन चींटियों को खाना चाहता है। तो चींटियां जो हैं वो डर गई फ्रॉग से।
The ants are making a circle. जो आंट्स हैं उन सबने मिलकर एक सर्कल बना लिया। They what are they doing? अब वो क्या कर रही हैं देखो, देखो क्या कर रही हैं पिक्चर में। उन सबने सर्कल बना के फ्रॉग को पकड़ लिया, ठीक है। They are biting the frog. वो उसको काटना स्टार्ट कर रही हैं। जो चींटियां हैं ना, उन्होंने फ्रॉग को काटना स्टार्ट कर दिया, उसे तंग कर रही हैं क्योंकि वो उनको खाना चाहता था ना फ्रॉग चींटियों को। तो चींटियों ने सबने इकट्ठे मिलकर फ्रॉग को काटना, तंग करना स्टार्ट कर दिया। The frog, the frog is jumping into the pond. तो उनसे परेशान होकर फ्रॉग ने वापस पॉन्ड में जंप लगा दी। The ants are happy. Ants बहुत खुश हुई कि फ्रॉग हमसे भागकर पॉन्ड में वापस चला गया। The ants are coming back. जो आंट्स हैं वो वापस जा रही हैं। They are all together. वो सब इकट्ठे हैं। अब इस लेसन से हमें क्या सीखने को मिला कि हमें हम सबको इकट्ठे मिलकर काम करना चाहिए। कहते हैं ना, अगर बहुत सारी लकड़ियाँ हो तो उनको तोड़ना मुश्किल है और एक एक लकड़ी को तोड़ना आसान है। तो अगर आप मिलकर काम करोगे तो वो जल्दी हो जाएगा और आपको आसान लगेगा, ठीक है। और अगर आप अकेले अकेले करोगे किसी काम को तो वो काम में भी टाइम लगेगा और आपको भी परेशानी होगी। इसीलिए मेजोरिटी यूनिटी बना के रखनी चाहिए, मिलकर काम करना चाहिए। Okay, thank you, have a nice day.